देखिए तो हम लोग एक बार रिवीजन करते हैं फिर से टेन्डर को और फिर हम लोग नए टॉपिक्स पर आते हैं ये आपका बीट नंबर है ये टेन्डर का डेट है यह date है, कब यह खतम होगा, यह publish होने का date है, यह in date है, in date से opening का date आधे गंटे में रहेगा, automatically ले लेता है, यह offer validate का date है, मतलब इतने दिन के अंदर बायर आपको work order बायर को दे रहा ही पड़ेगा, यह department का नाम आ रहा है, इस department का tender है और उसके अंदर कौन से organization में यह tender निकला है, total quantities, product में जो जो product है, यह सब product है, उसका मिला के इतना quantity आप बायर को लगने वाला है, किस-किस category में है, तो category का थोड़ा उसने नाम बता दिया, यह सब category में आपको product चाहिए, जहां पर आपको पौमा दिख रहा है, यह एक product हो गया, फिर यह दूसरा हो गया, फिर यह ति यहां पर B.O.Q. title बोल के लिखा है, जब भी कोई tender में ऐसा B.O.Q. title बोल के लिख के आ गया, तो समझने लें का यह tender B.O.Q. bid है, जैसे मैंने आपको total type of tender के बारे में एक बार मैंने बताया था, क्या-क्या बताया था, कि custom bid, product bid, services bid में, services में custom और B.O.Q. bid, तो यह इसमें जो documents है, वो है experience, past performance, bidder turnover, A.T.C., O.E.M. authorization, O.E.M. annual turnover और compliance of B.O.Q. यह सब documents लगेंगे, यह सब documents अल्रेडी हमने आपको बता दिये, सभी type के documents, अब यहां पर जिते हम लोग आगे बात करते हैं, तो अभी यह जो turnover लगेगा, bidder का, मतलब जो tender भर रहा है, उसको हम लोग bidder ब यह tender भरने के लिए 33 lakh होना चाहिए, मतलब आपके पास last 3 साल का average turnover, average turnover कितना होना चाहिए, 33 lakh है, जिदे आप इसके उपर जादा हुआ तो चलेगा, पर इससे जदे आपका कम है, तो आप यह tender participate नहीं कर सकते हैं, मतलब आप eligible में नहीं वेटते हैं, जिस भी company का product दोगे, य दो लाख 68000 से उपर होना चाहिए, मनले कि दस company का product दे रहोगा, तो दसों company का turnover दो लाख 68000 से उपर होना चाहिए, year of past experience, जो तीन साल का लगेगा, तीन साल के पाद आपके बास last तीन साल में यह product आप दे चाहिए, उसका भी आपके बास होना चाहिए, MSME को exemption मिलेगा, MSME मतलब OEM को, तो OEM को छूट मिलेगा क्या experience और turnover में, तो मिलेगा, जदि आप OEM यह tender भर रहे हो, तो आपको experience और turnover जदि आपके पास नहीं भी है, तब भी आप यह tender भर सकते हो, तो आपके लिए वो छूट हो जाएगा, जदि आपके पास आप manufacturer नहीं हो, पर आपके पास startup इंडिया का license है, तब भी आपको experience और ITR देने की ज़रुरत नहीं ह उनको भी छूट है, पास performance 40% है, यह tender bid के बाद R.A. में convert होगा, R.A. के लिए qualification rule है 50% lowest price, मतलब 10 लोग जदि R.A. में qualify होते हैं, bid में, bidder में qualify होते हैं, तो जितने लोगों ने rate quote किया है, उसमें से 5 लोग ही R.A. में participate कर पाएंगे, 5 लोग R.A. में participate नहीं कर पाएंगे, क् कि उसकी इसाब से norms decide क्या हुगा है, 50% lowest price, माल लिए 10 लोग थे, तो L1 से L5 ही R.A. में जाएगा, L6 से L10 R.A. में participate नहीं कर पाएंगा, two packet bid हैं, तो बताये था में single और two packet bid, single packet मतलब एक ही जो tender है, वो technical और final से एक साथ खुल जाता है, पर two packet में क्या होता है, पहला technical खुले और फिर finance कुलेगा, इस category में total main product यह वाला, आपको दो दीन का time मिलेगा, जदी आपने कोई documents गलट डाल दिया, ता आपको दो दीन का time मिलेगा, मतलब वो documents को correction करने के लिए, कोई third party inspection नहीं है, इसमें evolution कैसा होगा, item wise, item wise evolution मतलब आप जितने भी product हैं, यहाँ पे जितने भी total product हैं, इसमें से आप कोई भी product में participate कर सकते हैं, क्योंकि item wise evolution है, आप चाहो तो इसमें से 5 product, चाहो तो 2, चाहो तो 10, किसी में भी participate कर सकते हो, जदी यह tender, यहाँ पे item wise के जगा value wise होता, तो इस tender में जो जो product मांगा है, सब के सब product आपको देना पर पा, यह tender में EMD है, EMD कैसा है, तो EMD आपको भरना है state bank of India में, उस state bank of India का ही BG चाहिए, schedule 1, schedule 2 EMD यह है, क्योंकि यह tender item wise है, तो schedule हो गया, तो अभी हर एक item का, जो जो item का आप tender भरोगे, उस item का, माल लीजे, आपने पहला वाला भरा, दूसरा वाला item का tender code कर रहे हो, और चोथा वाला का कर रहे हो, तो एक number, मतलब 3864, प्लस 1300, प्लस 453, इतना ही आपको EMD भरना है, जिस जो जो item में tender भरोगे, उतना ही effort EMD भरना है, जिस product में participant नहीं करोगे, उसका EMD आपको नहीं भरना है, इसलिए हर एक item का individual EMD आपको निखा हुआ है, इस tender में EPBG भी है, EPBG कब लगता है, tender के बार, अभी लहीं, जब tender जदे आपको मिलेगा, तो देरा पड़ेगा, EPBG का duration कितना रहेगा, 6 महने का, और कितना परसंट भरना पड़ेगा, 10%, मालो आपको tender मिला है, एक कड़ रु EMD में छूट मिलेगा, किसको मिलेगा, SIM, OEM को, OEM जिसके पास उद्यम है और OEM है, वो EMD नहीं भरा तो भी चड़ेगा, उसके बियाप में वो अपना उद्यम का certificate अपलोड कर सकता है, पर छूट किसको मिलेगा, सिर्फ OEM को, हाँ, ये services का tender होता, तो आपको भी मिलता था, EMD किसके नाम से बना है, तो इनके नाम से busy बनाना है, bank guarantee होता है, इसके नाम से बनाना है, split नहीं है, है ना, Mac in India में ये आता है, और MSME में भी ये tender आता है, ये देखो, ये schedule है, item wise evolution का, हर एक item का नाम और total यहाँ पर quantity लिखा है, और ये product का details, अब एक एक item का आपको details आ गया ये आपका item है, और ये product का यहाँ पर details आ गया है, अब जिदि आपको पूरा, ये bioq tender इसलिए यहाँ पर हम लोग एक Excel size seat में, हर एक item का quantity details अपने को मिल सकता है, और ये product कैसा लगेगा, उसका specification यहाँ समील जाएगा, इसमें सिर्फ quantity और numbers लिखके देखिया है, और जिदि हम बात करते हैं यहाँ पर तो bioq का, तो यहाँ पर आपको एक Excel seat मिलेगा नीचे, उसमें हर एक item का नाम और quantity आ जाएगा दर्म, हर एक item का नाम, उसके नीचे quantity इसमें है, और ये और material रिसीव करें का उनका login आइडियो, और delivery आपको 30 days के अंदर पर्म, यह सब details आ गया, हर एक item का आपको यहाँ पर details मिल जाता है, यह सब 17 item का total tender है, तो यह सब details आपको यहाँ पर मिल जाता है, हाँ, दिक्षित सर बोलियो, यह देख तुछना था कि जैसे हम लोगों को बेटका रप्संटेशन का टाइम मिलता है, यह सब्सक्राइब करना चाहूं, यह कौन सी ऐसी है, आप यह पर उतना कुछ इंपक्त नहीं होगा, आप RTI में उनके अगैस में action file कर सकते हो या तो कोई lawyer को पकड़के और उनके अगैस में एक so cost notice जारी कर सकते हो, नहीं अभी तल आपका कुछ experience ऐसा नहीं कि कभी आपने ऐसा किया हो, तो TTI में आप जारी कर सकते हो, यह आप एक legal notice बेज़र दो, मैं कह रहा हूं कभी आपने ऐसा कुछ ऐसा आपके साथ को इंसिदेंट वह आपने कभी किया है उसको पर कोई हुआ है क्या है सच हाँ लीगल नॉटिस भीजा तो एक्षन हो गई होगा आपको डारेट पायर को लिगल नॉटिस में क्या करता है कि हम उसको जो अब किस तरीके से सोचते हो यह आपको ही पता है हमें इस चीज़ के बारे में पता चलेगा क्या बताओ नहीं सब्सक्राइब का अपना अपना experience होगा अब उसके में क्या कर सकते हम आपको उसको जरूर उसके बारे में आइडिया क्या सोचता है यह बताना बड़ा थोड़ा लेगर लोटिस बेजने से सबसे ज्यादा इंपक्ट पड़ेगा है जैसे इसमें पर जैसे हम लोग कोई फाइल कि कि किसी और पाडिसिपेंट की तो क्या अगर हम को कंप्लेंट करें कि भाई जो दूसरा पाइडिसिपेंट उसकी फाइल शो की जाए तो यहां पर कुछ न सब्सक्राइब करना पड़ेगा यहां पर जैम उसके लिए नहीं कुछ नहीं करेगा करेगा आप बैंक में सब डिसकुर्शन करो यह सब आपको पता चाहिए जाएगा करो क्लियर हो गया सब यहां तक आप यहां पर दो पॉइंट हमने नहीं बताया था वह दो पॉइंट में आपको बताता हो और है इसको बात करते हैं हम लोग में किन इंडिया देखो आप जो पोड़क्ट दोगे यह में किन इंडिया के तहत चाहिए ऐसा उसमें बोला है इ में किन इंडिया में जब प्रिफेर्श और रिजर्व्ड होता है उसका मतलब क्या होता है जदी यहां पर हम बात करते हैं प्रिफेर्श रहा प्रिफेर्स लिखा रहा, प्रिफेर्स येस लिखा रहा, तो मेक इन इंडिया का परसेंटेश कितना होगा, 20% to 50%, ये मेक इन इंडिया का होगा, और इसको हम लोग बोलते हैं, क्लास टू, लोकल सप्लायर, जदि यहां पर रिजर्वड लिखा होता, मेक इन इंडिया, रिजर्वड येस होता, तो मेक इन इंडिया परसेंटेश होता, ग्रेटर देन 50%, 50% से ज्जादा, और ये क्लास वन लोकल सप्लायर में माना जाएं, तो यहां पर ऐसे दो आप्सेंस आ सकते हैं, या तो प्रिफेंस, या तो रिजर्वड या तो नो, नो मतलब कुछ भी चलेगा तो आपको जैसा बोलेगा, अब जदि आपको इसमें क्या बोला है, प्रिफेंस बोला है, मतलब 22-50% के बीच, अब आप जो भी पोड़क्त द बने, माल लीजिए, ये टेंडर होता लैप्टॉप का, तो लैप्टॉप में क्या-क्या पार्ट्स लगता है, जैसे लैप्टॉप में स्क्रीन आता है, मदर बोर्ड आता है, हार्डिक्स आता है, कैमरा आता है, SSD आता है, रैम आता है, तो ये सब चीज मिला के लैप्टॉ होता है यह सब इसमें रॉम लगते हैं तो 20 परसंट जो कंपनी का पोड़क्ट होगे उस कंपनी का एट लिस्ट 20 परसंट पोड़क्ट इंडिया में मेनिफेक्चरिंग होना चाहिए मिनिमूम 22-50 परसंट या 20 से उपर वही पोड़क्ट आप इस टेंडर में दे सकते हो उस ब्रांड का ही पोड़क्ट दे सकते हो जिसका एट लिस्ट 20 परसंट मेनिफेक्चरिंग इंडिया दो तो आपको यह Check कैसे करेगा, किसलिए ए 01 चेक नहीं करता यह क्या बोलता है, आपको Making India का एक Certificate रहते हुए Certificate किसके नाम से होना चाहिए Certificate, जिस company का پोडक्ट है वो company आपको एक declaration अग्याकर पोडक्ट मेरा जो फोरटक्ट है उसका इतना percent मेक इन लाओ इसका एक format है जो आपको already group में हम लोगों ने share कर दिया है उसी उस तरीके का format या उसके थोड़ा अलग type का पत्म content वही होना चाहिए आप ऐसा लिखके tender में submit करोगे जब make-in इंडिया में yes लिखा रहेगा तब मतलब वह class 2 होगा और रिजर्वड हुआ तो 50% से ज़्यादा इसमें प्रिफेंस है तो देखो कि इसमें कितना होगा percentage 22 50% के बीच यह कहां पता चलता है यहां के 50 & 20% लेको लिखा है आप 50% से ऊपर भी दे सकते हो क्योंकि यह class 2 है और जदी यह class 1 होता reserved होता तो यहां लिखा होता 50% से ज़्यादा ही make-in इंडिया होना चाहिए प्रूप के तोर पर क्या दोगे जिस company का product दे रहे उनसे authorization मतलब एक self declaration बोल सकते हो वह प्रूप आप इधर upload करेंगे बहुत टाइम पर क्या होता है अपने को OEM से यह चीज़े नहीं मिलती है ऐसे condition में आप अपने later head पर ही लिखके दे देना जदी भी आपको buyer नहीं माना कि मुझे OEM का ही चाहिए तो फिर आप दो दिन का time मिलेगा तब आपने OEM से मांगा के और फिर आप upload कर दो clear है make-in इंडिया चलिए तो आते हैं MSME MSME purchase preference MSC मैंने जब भी बोला MSME MSC का MSME का benefit किसको मिलता है OEM को तो यहां पर भी इसका benefit किसको मिलेगा OEM को यहां पर preference है मतलब पहला benefit किसको मिलेगा इस tender का यह tender पहला OEM को दिया जाएगा पहले जदी OEM नहीं रहा तो reseller को मिलेगा पर पहला credit किसको जाएगा यह tender OEM को जाएगा ठीक है यहां पर यह बोला है जदी यह tender reserved होता लिखा होता तो MSME purchase reserved लिखा होता तो तो यह tender reseller वाले भर ही नहीं सकते सिर्फ OEM वाले ही यह tender भर सकते हैं जो जेम पे manufacturer है ऐसा नहीं कि आप कहीं manufacturing करते हो और आप भर दोगे जेम पे जिनके पास vendor assessment है OEM पैनल लिया हुआ है वही यह tender भर पाएगा जदी यहां reserved हो गया प्रेफेल्स हुआ तो कोई भी भर सकता है पहला प्रेटी OEM को मिलेगा तो कितना मिलेगा किस बेस में लिखा होगा कितना % का आपको benefit मिलेगा OEM को L1 प्लस 15% का benefit मिलेगा और कितना product 25 % selected 25 % का OEM को benefit मिलेगा क्या-क्या लिखा है L1 प्लस 15 % 25 % award quantity का जेम में OEM को इसका benefit मिलेगा अब इसको थोड़ा सम्जो लॉजिक क्या लिखाए देखे प्रिफेर्स तो दिया है एलवन क्लस 15 परसेंट का और कितना परसेंट मिलेगा 25 परसेंट एवार्ड होगा ठीक है ऐसा इसमें क्लॉज डाल दिया है अब समझते हैं अब ये टेंटर भरा है एलवन है एक सो दस एल थ्री है एक सो पच्छे सुक्राइब एलफॉर है एक सो देशुक्राइब बराबन एलवन मतलाव लोईश सबसे काम किसने वारा है अब एलवन रहे से लेरे हैं ओयम नहीं एल्टू एल्टू जो है यह और्जिनल मैनिफेक्चर अब है अब क्या होगा अब और डायरेक्ट एलवन को नहीं चला जाएगा क्योंकि इसमें क्या लिखा हुआ है पहला प्रेल्टी किसको मिलेगा कहां गया हो पॉई कि ए लिए प्रेफेंश किसको मिलेगा मसेल को मतलब यह पहला प्रेफेंश में ऐसा लिखाया इंद और तूगो बायर क्या करेगा यह टू जो ओएंद्टू को बोलेगा आप हंडेड्र रुपीस में दे सकते हो क्या इसको बोलते हैं प्राइश मैच जदी वो agree हो गया ठीक है मैं 100 रुपीस में दे दूँगा तो उसको कितना percent quantity चला जाएगा 25 percent award हो जाएगा मानलो यह total हजार quantity था तो हजार में 7500 quantity किसको चला जाएगा OEM को और sorry 200 quantity और 7500 quantity L1 को जाएगा दोलों same rate में supply गरेगा पर दो लोगों को यह tender मिल जाएगा OEM को इसमें कुछ काम OEM को मिलेगा क्यूं क्यूंकि उसको MSME का यह preference का benefit मिलेगा और rate कब इसको price match का options आएगा जब इसका rate 15 percent से ज़्यादा ना हो मानलो L2 भी reseller होता और L3 OEM होता तो price match का options नहीं आता क्यूंकि 100 रुपीस में 15 percent एड होगा तो 115 जदी OEM 115 रुपिया से नीचे भर rate code करता है तो ही उसको price match करने का options मिलेगा नहीं तो price match वो नहीं लेगा क्लियर है कि समझना आया जो वेकिन इंडिया का benefit और में सी कवे रुपिट है ठीक है फिर बाकी के point तो मैंने आप लोगों को समझा ही दिया था यह schedule बीड़े इसलिए अलग अलग आइटेम का आ गया और यहां पर पता चल जाता है यह बीड़े अब मैं थोगा आपको समझमृता हूँ एक टाइप का में टेंडर लें तो आपको समझ कर दाए अगा और एक टाइप का टेंडर को ताओ है विड़ scent of video विड़ हो गया एक कस्टम विड़ खुनता हूं एयह हमारा कस्टम विड़ और एक टेंड़ा चाहिए प्रोड़क्ट बिड़्ड इन्ट्रेक्टिव पैनल का ठीक है इन्ट्रेक्टिव पैनल ही देख लेता है पर यह क्यों टू आइटम है यह नहीं है लेक्स्ट आपन ट्विटर यह फोड़ल में है यह इंट्राक्टिव पैनल का तो नहीं हूँ पर फोड़ल दिए अब देखो कैसे पता चलता है हमेंसा टेंडर हमें पता करना है यहां से पता चलता है अब देखो जब कोई पोड़क्ट है नाम है और उसके नैचे-स्पैसिफिकिशन लिखा हुआ है तो यह टेंडर है पोड़ल कैसे पता करोगे जदी कोई टेंडर का जो पोड़ल है उसके नीचे-स्पैसिफिकिशन लिखा है तो ये है custom build और product के नीचे जदी specification और bioq दोनों लिखा है तो ये है bioq build कैसे पता चलेगा एक वार repeat करता हूँ जदी कोई product के नीचे ऐसा specification लिखा है तो ये है product build जदी कोई product के नीचे सिर्फ specification लिखा है तो यह है custom bid और जदी यहाँ पे product के नाम के नीचे specification प्लस BOQ दोनों लिखा है इसको बोलेंगे BOQ समझ मांगे tender पहचानने का तरीका बोलिए यहाँ तक में कोई doubts है तो बताईए